लोग सिर्फ अपने एंटरेंडमेंट के लिए पफर फिश की जान लेने में लगे हुए हैं असल में पफर फिश को जब भी कोई खतरा महसूस होता है तो वे अपने शरीर को किसी गुबारे की तरफ उला लेती है और लोग इस फिश की इसी आदत का फाइदा उठाकर मजे ले रहे हैं मगर ऐसा करना इस फिश के लिए खतर नाक होता है और ये तब और भी जादा खतर नाक हो जाता है जब ये फिश इसे पानी के बाहर करती है क्योंकि तब ये सिर्फ हावा को अपने पेट में भरती है जो कि इसके लिए जानलेवा भी हो सकता है